तो यार देखो, एक बात तो आज तुम मेरे से लिख के ले लो कि जितने क्रिएटिव हमारे free fire के प्लेयर हैं उतने तो भाई बाकी किसी और गेम के प्लेयरों की औकात ही नहीं है इतने क्रिएटिव हो जाएं, क्योंकि ये बंदे हर साल एक नई उंगली से खेलना चालू कर देते हैं। अब जैसे तुम इसी प्लेयर को देख लो, ये भाई हमारे खेल रहे हैं नाइन फिंगर, नौ उंगलियों से खेल रहा है भाई ये बंदा, नौ उंगलियों से, मजाक नहीं है कोई।
अरे मुझे चक्कर आने लग गया।
लेकिन इस बात का तो पता अभी तक मैं भी नहीं लगा पाया हूँ कि ये बंदा खेल कौन सी गेम रहा है, क्योंकि गेम से ज़्यादा तो हाथ दिख रहा है बंदे का वीडियो में। लेकिन भाई कोई बात नहीं है, जो भी तू खेल रहा है आराम से अपना खेलता जा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ कम पड़े एक आधी उंगली तो पैर वैर की उंगली भी ले ही हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। भाई दिमाग खराब कौन खेलता है इतनी उंगलियों से बे। अब उंगलियों की बात इधर मैं इसीलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो भी हमारी उंगलियों के ऊपर ही है। ये वीडियो है हमारी फोर फिंगर के ऊपर। अब बढ़ते समय के साथ साथ जैसे जैसे हम लोग थ्री फिंगर पे शिफ्ट हुए थे, वैसे ही हमें अब फोर फिंगर पे भी होना पड़ेगा, क्योंकि बच्चों के पास अब बर्थडे में डायरेक्ट और डायरेक्ट पीसी ही आ रहा है। और लगभग देखो सात साल हो चुके हैं free fire को इंडिया में आए, ठीक है, थाला फॉर अ रीजन।
बोले जो कोयल।
और मतलब आपको ये बात भी माननी पड़ेगी कि जो गेम प्ले आप लोग तीन चार साल पहले दिखा के सी एस और बी आर के मैच जीत रहे थे, आज वो गेम प्ले दिखा के तो एक राउंड ना टिक पाओ, ठीक है। तो आपको भी इसीलिए अब फोर फिंगर का जलवा दिखाना पड़ेगा, और वो जलवा दिखाने में आपकी आज की ये वाली वीडियो हेल्प करेगी। गौरव भाई सबसे पहले हमें ये बताओ कि हमें क्यों शिफ्ट होना चाहिए, इसका फायदा क्या है कि बस सुबह सुबह आपकी वीडियो देखें और शिफ्ट हो जाएं। नहीं देखो, फायदा ये है कि फायदा ऑब्वियस ही बात है कि भाई किसी भी काम का प्रेशर अगर दो जनों पे रहेगा तो वो काम ऑब्वियस बात है भाई लेट होगा। वहीं अगर तीन जनों पे रहेगा तो थोड़ा सा प्रेशर कम पड़ेगा तीनों पे। वहीं अगर उसी काम को चार लोग कर रहे होंगे तो और और प्रेशर रिलीज होगा। तो वही सेम चीज़ भाई इधर भी है, ठीक है। मानो या ना मानो भाई हर अपडेट में एक दो बटन तो गरीना ऐड कर ही रही है, ठीक है, चाहे वो डबल स्किल वाला ऑप्शन हो या फिर वो ओके ओके दबाने वाला ऑप्शन हो, इमोजी इमोजी, ठीक है। आ, हाँ मानता हूँ कि सभी बटन्स पे टैप नहीं करना होता, लेकिन ऐड तो हो रहे हैं। और सेकंड चीज़ मुझे ये लगती है कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई अब free fire में मज़ा नहीं रहा वो वाला, खेलते भी रहेंगे और बोलते रहेंगे कि मज़ा नहीं रहा मज़ा नहीं रहा, ठीक है। मतलब ये बात हो गई कि आ, मिठाई भी खाते जा रहे हैं और बोल रहे हैं कि भाई मीठी भी नहीं है। तो उन लोगों को ये फोर फिंगर सीखने में काफ़ी मज़ा आने वाला है, क्योंकि देखो एक एडवेंचर जब ऐड हो जाता है ना किसी भी चीज़ में, तो उस चीज़ में फन अपने आप ही आने लग जाता है। तो फोर फिंगर सीखो, मस्त फन करो। अच्छा गौरव भाई फिर ये बता दो कि कस्टम एच यू डी क्या रखनी है हमें। तो सबसे पहली जो एच यू डी है वो टिपिकल वाली है, तो इसे देख के तुम लोग डरना मत, क्योंकि क्या होता है कि ये गन बॉक्स इधर रखा हुआ है तो तुम्हारे माइंड में जा रहा होगा कि भाई साहब ये क्या कस्टम एच यू डी बना रखी है, ठीक है। इसके बाद अभी मैं आपको एक बिगिनर फ्रेंडली कस्टम एच यू डी बताऊंगा, लेकिन पहले इसे देख लो। तो ये वाली कस्टम एच यू डी मुझे पता है क्यों अच्छी लगी है, क्योंकि ये कस्टम एच यू डी बहुत ही अच्छे तरीके से डिजाइन हो रखी है। अब वो क्या है कि जैसे कि इसमें आप देखोगे तो इसके अंदर ना हमें हर एक फिंगर से सिर्फ और सिर्फ दो ही मेन बटन को कंट्रोल करना है।
ठीक है। जैसे कि थर्ड फिंगर से कंट्रोल करना है क्राउच बटन और सिट बटन को, लेफ्ट थंब से रन और ग्लू वॉल को, फोर्थ फिंगर से जंप और लेफ्ट फायर बटन को, और उसी के लेफ्ट फायर बटन के ऊपर ही स्कोप इधर रख दिया है, ठीक है। आ, मैंने पहले ही वीडियो में बता रखा है कि हम लोग स्विच बटन या फिर आ, किसी बटन के ऊपर हम लोग अपने स्कोप को रख सकते हैं, ठीक है। तो जो मेरे पुराने व्यूअर होंगे उनको पता होगा। और राइट थंब से ड्रैग को कंट्रोल करना है और कभी कभार गन बॉक्स को। और इस कस्टम एचयूडी का गेम प्ले भी आप लोग देख सकते हो भाई, ठीक है, बहुत ही तगड़े लेवल का है, ठीक है। ऐसी शायद ही कोई मूवमेंट होगी जो इस एचयूडी में ना हो पाए, तो ये तो बिल्कुल मत सोचना कि कोई मूवमेंट आपकी रहने वाली है। लेकिन मुझे ये बात भी पता है कि इसको देख के ना तुम लोग थोड़ा सा हिल सकते हो, इसको देख के ना तुम लोग डायरेक्ट रखने रखने नहीं जाओगे गेम के अंदर, तुम बोलोगे कि क्या यार इधर उधर कर दिया, क्योंकि गन बॉक्स इधर रखा हुआ है ना, तो इसलिए मैंने पहले बोल दी थी कि टिपिकल है। तो इसीलिए मैं तुम्हें ना एक सिंपल सी एकदम क्यूट सी फोर फिंगर की एचयूडी बताता हूँ, ठीक है। वो भी बढ़िया है, वो भी बढ़िया है, उसको भी रख सकते हो, लेकिन एक सिंपल क्यूट सी बताता हूँ। अब देखो ये वाली कस्टम एचयूडी इतनी सिंपल इसीलिए दिख रही है क्योंकि इसमें स्कोप और स्विच बटन पे ज़्यादा ध्यान लगाया ही नहीं है, ठीक है। क्योंकि देखोगे तो स्कोप और स्विच बटन इतने ज़्यादा मेन है भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ इधर एक्सट्रीमली जो मेन बटन है ना उन्हीं को रखा गया है। अब देखो फोर्थ फिंगर पे इधर जंप बटन को रखा गया है और थर्ड फिंगर से कंट्रोल कर रहे हैं लेफ्ट फायर और क्राउच को, और लेफ्ट थंब से कंट्रोल कर रहे हैं रन और ग्लू, और स्विच भी हम लोग लेफ्ट थंब से कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस कस्टम एचयूडी में तो भाई नो डाउट हर एक बंदा अभी जाते ही इस कस्टम एचयूडी को रख सकता है, क्योंकि ये बहुत सिंपल है भाई, बहुत सिंपल है, बहुत मुश्किल से ढूंढी है मैंने ये, ठीक है। भाई आपने कस्टम एचयूडी तो बता दी, लेकिन जब हम इसको रख के खेलेंगे तो हम नहीं खेल पाएंगे। तो देखो ये चीज़ आपके साथ ही नहीं होगी, ये चीज़ हर बंदे के साथ होती है, ठीक है। जो भी बंदा फोर फिंगर सीख रहा है या फिर सीख चुका है उसके साथ ये चीज़ पक्का हुई है, ठीक है। मतलब आप जल्दी मैच में मरोगे, रैंक भी माइनस होगी, दोस्त से पिटोगे, दोस्त हंसेंगे, सब होगा, ठीक है। ये चीज़ तो पार्ट है भाई ये गेम का, लेकिन आपको प्रैक्टिस जरूर करनी है इस चीज़ की, ठीक है। मैं कह रहा हूँ आप लोग बस घड़ी लगा के पच्चीस मिनट भी प्रैक्टिस कर लोगे ना फोर फिंगर की, मतलब इन कस्टम एचयूडी के अंदर एक हफ्ते भी सीख लोगे ना, एक हफ्ते में सीख के साइड फेंक दोगे इसको। अब फोर फिंगर हो या थ्री फिंगर, वो आपको जब तक ही मुश्किल लग रहा है जब तक आपकी जो एक्स्ट्रा फिंगर है वो एक्टिव नहीं हो जाती। जैसे कि सेम यूट्यूब पे भी होता है, जब तक ही वीडियो डालने का मन नहीं करता जब तक व्यूज़ नहीं आते। अब व्यू व्यूज़ जो है मिलियन में आने लग जाए तो किसका डालने का मन ना करे। अच्छा गौरव भाई, फोर फिंगर खेलते हुए कोई मिस्टेक्स भी बता दो। अब देखो फोर फिंगर खेलते हुए जो आपसे सबसे बड़ी मिस्टेक्स हो सकती है वो ये है कि आप लोग खुद से कस्टम एचयूडी को डिज़ाइन करने लग जाओ, ठीक है। आपको ये थोड़ा सा ऑड लग रहा होगा सुनने में, लेकिन हाँ ये है, अगर आप खुद से डिज़ाइन करने लग जाओगे तो आप गलत स्लॉट में गलत बटन को रखोगे, जिसकी वजह से आप लोग मूवमेंट के अंदर फंसोगे, कहीं ना कहीं मूवमेंट के अंदर फंसोगे, फिर बोलोगे कि भाई मूवमेंट नहीं हो रही, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। इसीलिए जो मैंने आपको कस्टम एचयूडी बताई है इन दोनों में से ही किसी एक को रखना, ठीक है। और सेकंड वाली को रख लेना, ये बहुत वो बहुत ही आसान है, ठीक है, उसको तो रख लेना। और एक और चीज़ नोटिस करना कि ये जो मैंने आपको दोनों कस्टम एचयूडी बताई है इसके अंदर फोर्थ फिंगर पे जंप बटन ही रखा गया है, ठीक है। और जब मैंने आपको थ्री फिंगर की वीडियो बताई थी उसके उसके अंदर भी मैंने बताया था कि थर्ड फिंगर पे जंप बटन को रखना। अब ऐसा क्यों?
ऐसा इसीलिए है क्योंकि जंप बटन से आप लोग उस फिंगर को एक्टिव कर सकते हो, क्योंकि जंप बटन का हमें बहुत बार यूज़ करना होता है, जिसकी वजह से हमें उसको टैप करना पड़ेगा ज़बरदस्ती, ठीक है, जिसकी वजह से वो फिंगर एक गेम में ज़्यादा बार यूज़ होगी और हम उसको जल्दी से एक्टिव कर पाएंगे। और सेकंड मिस्टेक जो फोर फिंगर खेलते समय आप कर सकते हो वो ये है कि ज़्यादा ही तगड़ा खेलने की कोशिश करना। मतलब ये सोचना कि भाई फोर फिंगर खेल रहा हूँ तो आ, मतलब शक्तिमान बन जाऊंगा, एकदम से आ, मारूंगा वन टैप, एकदम से स्विच भी कर लूँ और फिर ग्लू वॉल भी लगा दूँ और ग्लू वॉल सेटअप भी हो जाए और कैमरा एंगल भी हट जाए। ये चीज़ अगर आप सोच के चलोगे ना तो कभी भी नहीं सीख पाओगे फोर फिंगर, क्या थ्री फिंगर भी नहीं सीख पाओगे। आ, आपको सोचना है कि भाई फोर फिंगर खेले हो लेकिन एक नॉर्मल नॉर्मल रह के खेलना है, ठीक है, नॉर्मल बंदा के बन के खेलना, ज़्यादा उड़ने की कोशिश नहीं करनी। अच्छा गौरव भाई, चलो ये तो हो गई वीडियो वाली बात, अब आप अपने दिल से बताओ कि हमें फोर फिंगर में शिफ्ट होना चाहिए कि नहीं। तो देखो, अगर मैं आपको अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दूं तो मैंने बहुत लोगों को बोलते हुए सुना है कि लोग बोलते हैं कि भाई free fire जो है वो फोर फिंगर के लिए बना ही नहीं है, ठीक है, बना ही नहीं है, वो free fire में थ्री फिंगर खेलो या टू फिंगर खेलो। और वो लोग ऐसा इसलिए बोल रहे होते हैं क्योंकि वो खुद नहीं खेल पाते फोर फिंगर। इसीलिए अगर आप एक प्रॉपर गेमिंग करते हो, मतलब तीन चार घंटे तो दिन में खेलते ही खेलते हो, एग्जाम चल रहे हैं फिर भी तीन चार घंटे खेल रहे हो, मतलब आप बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो free fire से, तो तो आप लोग शिफ्ट हो जाओ, ठीक है, कस्टम वगैरह सही खेलते हो तो तो आपको हो ही जाना चाहिए भाई, फोर फिंगर में कोई बुराई नहीं है। लेकिन अगर आप ऐसे प्लेयर हो कि सिर्फ और सिर्फ आ, मेल चेक करने आते हो, लकी व्हील घुमाने आते हो कि नौ डायमंड में मिल रही है चीज़ें नहीं मिल रही है ना, और मतलब कस्टम लेने आते हो फ्राइडे को बस, तो ऐसे प्लेयर हो तो भाई आ, मतलब आधा घंटा खेलते हो मुश्किल से कभी कभार, तो तो फिर मत शिफ्ट होना, क्योंकि देखो फोर फिंगर में शिफ्ट होना है तो टाइम तो चाहिए, ठीक है। और फोर फिंगर से रिलेटेड अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए फोर फिंगर से रिलेटेड तो कमेंट करके बताना, और अगर कमेंट नहीं कर रहे हो तो कमेंट चेक करना, और जिन बंदों ने कमेंट करे हो उनको लाइक करना, जिससे कि मुझे पता चले कि किस पे ज़्यादा लाइक है, किस किस टॉपिक की डिमांड ज़्यादा है, ठीक है। और देखो इंस्टाग्राम पे भी आके फॉलो कर लेना भाई, ठीक है ना, अब मैं रेगुलर हो चुका हूँ, रेगुलर वीडियो आएंगी, तो इंस्टाग्राम पे आके फॉलो कर लो। मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।